अगले सीजन से इस पे यात्रा चलने वाली है अब यहां से लगा सकते हैं आप उपब को यहाँ पर मिला है हमको अब ही हम घरूर चट्टी के बहुत ही करी पहुंच गे है आने वाले दिनों में गरूर चटी की रानक फिर से बलने वाली है दोस्तों क्या आपको पता है केदारनाथ यात्रा के लिए फिर से एक नया रास्ता बनाये जा रहा है 2013 की जब आपदा आई थी उसमें बहुत ही खतनाग लेंस्लाइड हुआ था जिसमें केदारनाथ सहीद जो रामबाडा बाजार था वो पूरा वस आउट हो गया था और रामबाडा का नामो निशान तक मिट गया था उसके बाद केदारनाथ के लिए रामबाडा से एक नया रास्ता बनाये गया और वो छोटी लिंचोली बड़ी लिंचोली होकर के केदानाथ पहुंचता है नमस्कार साथियो मेरा नाम है राई सिंग्त नोरी और साथियो मैं आज आपको फिर से जो पुराना रास्ता 2013 से पहले था रामबाडा से केदानाथ के लिए गरूर चट्टी होकर के आज मैं उसी रास्ते के बारे में आपके साथ एक्स्प्लोर करने वाला हूँ अब दा 2013 के बाद गरूर चट्टी की कनेक्टिविटी खतम हो गई थी जो ये वाला पैस था ये पूरा वोस आउट हो गया था रास्ता रामबाडा से होकर के के Caesar नाथ के लिये मात्र साथ किलो मिट्र का था अगले सीजन से इस यात्रा चालो हो जाएगी मगर अभी तक देखते हैं क्या स्थिति अभी रास्ते में है औरक्प बढ़ी इसकती तो चरिया बढ़ते हैं आगे तो अगर पर बीज पर नहीं कहीं पर रास्ता कटा हुआ है और कहीं पर कभी चोला वह से रास्ता कट गया है अभी जिस जोगों पर हम है यह रामबाडा के ठीक उपर में है और पहले यहां से नीचे रामबाडा बाजार यहां से नीचे हुआ करता था कुणाने वाले रास्ते से तो कोई गुंजायस नहीं रही है अब इस रास्ते को फिर से नया बनाया जा रहा है अब देखें दोस्तों लगभग डेड़ किलोमीटर अभी हम लोग आगे हैं इस वाले रास्ते पर जैसे सरकार ऐसे दाव और रास्ता अगले सीजन के लिए रेड़ी हो जाएगा और जो यात्रा में काफी सुद्दाएं मिलेंगी मगर अभी जो रास्ते की स्तिती है इस पे अभी मात्र 30% काम ही हो पाया है सुरुआत से और अभी 70% काम लगभग लगभग पेंडिंग बाकी है आगे भी लगभग लगभग यही इस्ति जहां तक भी नजर पहुंच रही है सब जोग ऐसी ही इस्ति है काम पैंडिंग चल रहे हैं और जो लेवर है वो कहीं भी सड़क रास्ते पे नहीं दिखाई दे रही है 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 जो चण है कि उटो में थास्ते शbak क वर जाधा ज्याते वेवर द्रैंग द्रजबेर ऑफिर दोड़्शन दाऊथ हो गड़ी उस वालग द्रश्ति कि आज बिंग कि रहा वारने कि ऑपर जिश्ताले और यस वाले रास्ती हैं इतले पर जोना शुन आपके जोप में अरिवर्च राष्टा नाने वालिये भाइट ज्यादा कर्णे माइब भी इस राष्टे में लगने वाली है जब लूप फुलेगी कि आप डाय हुआ है पहल रहा है यह रास्ता भी यहां उपने कि ए रास्ता है आपर तक नजर मारते हैं यह वह तो पर तक भी रास्ता जाएगा फिर जाके और उपर जाने वाला है रास्ता तो देखें दर्सकों यहां देखें कितने नीचे से यह रास्ता कितनी चणाई हुटर के आ रहा है यहां देखें भीमबली रामबाड़ा और यहां से लगबाग तीन चार बैंड तो इसके काफी कम हैं मगर जो लंबाई है इन बैंडों के अब जो अब आगे शाइब आगे से लिंचॉली वाला रास्ता है वह नीचे नीचे से जा रहा है और जो यह रहा है यह इतनी है अब भी आगे काफी हैट पर जाएगा आगे से अगे अगे तो देखें रास्ता अब आने वाले फुजर में यहां से यात्रा चलने वाली है और यहां से सामने देख सकते हैं आप यह सामने पर छोटी लंचुली की सबसे खड़ी चलाई यहां से बिलकुल चलाई नहीं लग रही है और इस हिसाब से यहां जो सामने वाले रास्ते पर बिलकुल भी चलाई कहीं भी नहीं लग रही है मगर जब इस रास्ते पर यात्रा चलती है तो बहुत ज्यादा चलने में बहुत चड़ाई लगती है और यहां दूर से देखिए बिल्कुल भी ऐसा लग रहा है रास्ता काफी इजी होगा ऐसे ही और रास्ता भी होने वाला है दूर से काफी इजी है आप उपर को और यह देखिए यह दास्ता जा रहा है जो नहीं वाला है विज विज में काफी हाथ तक यह पन गया है और यहां से अंदाजा लगाए यह कि साइट से जा रहा है और सामने देखिए बड़ी लिंचुली की हाइट के लगभग लगभग अभी हम लोग आगे ह सब्सक्राइब करें देखिए यह अब यह अपनु वह लिया कुब है सब्सक्राइब बहुत लमा लमा बैंड हिन्यारी हो पड़े करें तो देखें दोस्तों अभी हम ठीक गिनूर पानी के उपर में पहुंच गए हैं और यहां आगे देखें यहां तक तो थोना रास्ता काटा गया है और इसके आगे चटान जैसे के तैसी है और अभी यहां से एक पग्रंडी बनाई गई है जो आगे यहां से आगे कनेक्टिविटी देने के लिए और अब हमको भी इसी रास्ते के आगे जाना है और आगे गरुट जटी पहुंचने के लिए इस वाली चोटी के सहारे को लेकर के आगे बढ़ना पड़ेगा तो दोस्तों जो रास्ता है वो अभी पहले फेज का जो काम है रास्ते पे वो लगभग लगभग पहले फेजी में पूरा नहीं हुआ है और यह रास्ता अभी रामबाडा से लगभग पांस किलो मेटर तक ही कटा है उपर तक उसमें भी थोड़ थोड़ा काम हुआ है मकर इससे आगे रास्ता दिलकुल भी नहीं बनाये गया है और पूराना अलगभग तीन-चार साल पहले स चोटी सी बढ़िया काडी गई थी और अब इसी बढ़िया से आगे जो रास्ता जाएगा वो गरुण चटी समिट करेगा और यहां आगे आप देख सकते हैं अभी पूरी खतनाग सी पहाडी है और इसी पहाड़े तो आने वाले फ्यूचर में जो रास्ता है वो इसी पहा बढ़ा से और अभी एक बस गया है लगभग हम 6-7 किलो मेटर भी नहीं चले है और अभी गरुण चटी जाने के लिए लगभग यहां से 3-4 किलो मेटर बाकी है तो चलिए बस्तों इस सपर में हमको एक कुछ अलग टाइप का पेड़ मिला है और इस परकार के फल लगे हु अब भूख लगे लिए नास्ते में वाँ लाग यहां इनके नर्कुछ बीज भी आए यहां खटे और मिठे है अथे वह रहे हैं मैं दो पहली बार खाई अब देखते हैं क्या होता है इनको खाके वैसे एनर्जी तो आगी है इनको खाने के बाद भूख तो गायब होगी में बहुत वाई बाई साब यहां देखिए इस पेड़ पे बहुत ज्यादा है वाई यह फनी देखिए जन हमार कड़ वैसमों पोल ने लूड जूड दा यावल पूरा निकालो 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 वाई जा वाई भूख गायब दो झालो निकालो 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 प्ने कुछ यह वो क्सकतन है 30 मत वयग्या हं? यह को यागई झालो यह हुआ एक भैसा र यह प्यां निया कुछ प्या र Sum. तो चलिए दोस्तों अभी हम गरुड चटी के बहुत ही करी पहुंच गए हैं और जो गरुड चटी की साइड से इस रास्ते पे काम हो रखा है वह अभी पहले फेस का लगबग लगबग थोड़ा भूत हो गया है वीज में तो लगबग डेड किलो मीटर तक तो बिलकुल भी कि अभी कुछ भी काम नहीं हो रखा है मगर इसे शुरुवात में दोनों साइड से काम लगा वा था अज कल हलाकी वीज में एक ही जगों पे हमको दो तिन लेबर वाले मिले थे और बाकी पूरे रास्ते पे अभी कोई भी लेबर काम नहीं कर रही है और अब यहां से आगे हुआ है अब यहां पारवाड ना यह बड़ियों दारेक्टिन नहीं कमझे यह बड़ियों तचारिये भाई साब अभी यह देखिए यहां से खोब सुराज साब यू देखिए यहां से गरुड़ चटिका और के दानाद भैली का और यह देखिए यह है रास्ता जो अब नया बनने वाला है और अगामी तीन-चार साल के बाद यात्रा यहां से चलने वाली है तो देखिए दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं गरुड़ चट्टी में यही पर रामानंद अस्रम आप देख सकते हैं ठीक बिलकुल पास में रामानाद अस्रम आज जो यह रास्ता आ रहा है और आने वाले दिनों में गरूर चटी की रहनक फिर से बढ़ने वाली है आने वाले कुछ टाइम के बाद लाग भाग तीन या चार साल के बाद फिर से गरूर चटी रावननाद आस्रम और गरूर चटी की जो पुरानी रहनक है वो फिर से वाबस आने वाली है आप देख सकते हैं अभी जो पुराना रास्ता है वो तब बिल्कुल सुना सुना पड़ावा है क्योंकि भीचे में पूरा रास्ता वोस आउट हो गया था इसकी वज़ा से जो नहीं रास्ता बनाए गया था वो लिंचोली की साइड से बनाए गया था और अब फिर से इसी र रास्ते को बनाया जारा है घर असके लिए लोंबा होने वाला है काफी दूर ईस रास्ते की होने वालिये ळामबा रांबाळा रहा 5-あー आंद के लिए लग रामबान के मिलते हैं आपको एक ऐसे ही अगले ब्लॉग में अगले एक नए ट्रेक के साथ तब तक के लिए आप सभी को जैवावा के दार